नमस्कार, स्वागत है आपका Learning Shots में। आज हम बात करेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट और बोलेंगे बहुत ही हॉट टॉपिक है अगर देखा जाए तो डेवऑप्स कम्युनिटी में और आईटी इंजीनियर्स की कम्युनिटी में, Chaos Engineering. तो Chaos Engineering क्या है, क्या क्या ऑप्शंस हैं और इसका इम्पैक्ट क्या है और किसने स्टार्ट किया था। ऑब्वियसली आप देख सकते हैं नेटफ्लिक्स ने स्टार्ट किया था। और क्या क्या Certifications अवेलेबल हैं, क्या करता है Chaos Monkey, आज सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं, तो आइए आगे चलते हैं। तो Chaos Engineering होता क्या है? तो Chaos Engineering बेसिकली एक, एक प्रैक्टिस है जिसमें आप एक्सपेरिमेंट करते हैं अपने लाइव सिस्टम पे कि अगर लाइव सिस्टम में अगर आप कुछ सिस्टम डाउन करते हैं तो रियल टाइम सिनेरियो में अगर कुछ वैसा इंसिडेंट होता है तो आपका सिस्टम कैसे बिहेव करेगा। ये होता है बेसिकली चेक करने के लिए आपका सिस्टम रिडंडेंट है कि नहीं है। अगर आपने कुछ शट डाउन किया या आप क्या फेल ओवर, आपने फेल ओवर टेस्टिंग किया, फेल सेफ टेस्टिंग भी बोलते हैं जिसको, तो ये बेसिकली चेक करता है फेलियर आइडेंटिफाई करना बिफोर आपका ये रियली में फेलियर हो। तो इसमें बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं और हाइपोथेसिस लिखे जाते हैं, वो मतलब इम्प्लीमेंटेशन मोड है। लेकिन Chaos Engineering बेसिकली अगर आप देखेंगे डेफिनेशन, तो आप अगर सेकंड पॉइंट अगर देखेंगे तो chaos engineering is discipline approach to identify the failures before they become the outages, right. तो बाकी ये है कि आप जो है प्रोएक्टिव बेसिकली देखा जाए तो प्रोएक्टिव टेस्टिंग है ये आपके सिस्टम के फेलियर्स को टेस्ट करने के लिए और आइडेंटिफाई करने के लिए कि क्या-क्या पोटेंशियल फेलियर हैं, क्या-क्या लूप होल्स हैं। अगर सिस्टम में कोई एक कंपोनेंट फेल होता है तो उसका रेजिलेंसी है कि नहीं है, रिडंडेंसी है सिस्टम में एनफ कि नहीं है, और आप किसी मेजर आउटेज में ना फंस जाएं। तो बेसिकली काफ़ी हेल्प करता है आपको बचाने के लिए रियल इश्यूज से। तो प्रोएक्टिव अप्रोच है, आप सिस्टम को ऑन पर्पस ब्रेक करते हैं ये टेस्ट करने के लिए कि अगर हमारा सिस्टम रियल टाइम में कभी फेल होता है तो क्या रिएक्शन होगा, हमारा सिस्टम कैसे परफॉर्म करेगा और आपके क्या-क्या मैकेनिज्म हैं जो आपने सिस्टम में हैंडल किए हुए हैं just to avoid the real time failure scenario. तो बात करेंगे आगे Chaos Monkey की। Chaos Monkey आप देख सकते हैं हमारे सारे आज की स्लाइड्स में मंकी बहुत आपको दिखाई दे रहे हैं जो कि डेटा सेंटर में खड़े हुए हैं। तो Chaos Monkey बेसिकली नेटफ्लिक्स ने स्टार्ट किया, तो आगे की स्लाइड में हम Chaos Monkey के बारे में डिस्कस करेंगे। तो है क्या ये chaos monkey? So chaos monkey basically Netflix ने स्टार्ट किया था समवेयर अराउंड 2010, जो अपने ही इंफ्रास्ट्रक्चर को अटैक करने के लिए जस्ट टू टेस्ट कि रियल टाइम सिनेरियो में हमारा अगर क्लाउड पे uh, कुछ फेलियर होता है और कंपोनेंट लेवल पर फेलियर, मतलब ईच एंड एवरी कंपोनेंट, आप वर्चुअल मशीन्स डाउन कीजिए, डेटाबेस के इंस्टेंसेस डाउन, इंस्टेंसेस डाउन कीजिए, पूरा पूरा जोन डाउन करिए क्लाउड में, तो सिस्टम कैसे बिहेव करता है, आपका एप्लीकेशन रेडी है उस टर्बुलेंस को हैंडल करने के लिए नहीं। तो इस पूरे पर्पस से नेटफ्लिक्स ने Chaos Monkey एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर बनाया था। आज की डेट में ओपन सोर्स है। तो इसका जो अगर आप पढ़ेंगे तो मैं पूरा टेक्स्ट रीड नहीं कर रहा हूँ, तो Chaos Monkey is responsible for randomly terminating instances in the production environment. तो Chaos Monkey करते क्या है, बहुत ही रैंडम तरीके से आपके सिस्टम को शट डाउन करेगा, लेटेंसी इंजेक्ट करेगा। और आप जैसा कि आप देख सकते हो उसका नाम ही Chaos Monkey है। तो अगर आप थर्ड पॉइंट रीड करेंगे तो इसका मेन पर्पस ये है कि जैसे एक मंकी को डेटा सेंटर में छोड़ दीजिए, वो केबल भी निकाल सकता है, किसी चीज़ को शट डाउन भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, राइट। तो इसलिए इसका नाम Chaos Monkey रखा गया था, वो उसका पर्पस है। ओपन सोर्स है, रेजिलेंसी टूल बोलते हैं इसको। तो आप कहीं कहीं पढ़ेंगे तो system resiliency testing, automated reliability testing, automated resiliency testing, इस नाम से भी कुछ लोग इस इन सब टूल्स को यूज़ करते हैं। Simian Army का पार्ट है। अगर आप लास्ट पॉइंट पढ़ेंगे तो नेटफ्लिक्स ने एक पूरा इस तरह के Chaos Monkey, केओस गोरिल्ला ऐसे करके सारे टूल्स का एक ग्रुप बनाया जिसको बोला उन्होंने Simian Army. इसमें नेक्स्ट पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे वैसे ही किस किस तरह की Chaos Monkey हैं, क्या कहते हैं। बेसिकली इन सब का ग्रुप ऑफ जो सॉफ्टवेयर है उसको Simian Army बोलते हैं हम। तो आइए आगे चलते हैं, देखते हैं इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है। तो प्रोज में आप देखेंगे शेड्यूल टर्मिनेशन, तो आप अपने हिसाब से कभी भी Chaos Monkey जब आप इम्प्लीमेंट कर लेते हैं या डिप्लॉय कर लेते हैं तो आप अपने हिसाब से कभी भी शेड्यूल टर्मिनेशन कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, कब एग्जीक्यूट होना है उसका टेस्ट केस, कब नहीं होना है, क्या एग्जीक्यूट होना है, मल्टीपल टेस्ट केसेस हो सकते हैं आपके। और रिडंडेंसी का थॉट प्रोसेस को एनकरेज करता है, बिकॉज जब तक आप ये एग्जीक्यूट नहीं करेंगे आपको पता नहीं होगा कि क्या क्या फेल हो सकता है और जो फेल हो रहा है उसका हमारे पास रिडंडेंसी है कि नहीं है सिस्टम में, plan from the architecture point of view. Open source है, सबसे बड़ा बेनिफिट है, आप Chaos Monkey को as a open source tool use कर सकते हैं। कॉन्स क्या हैं, जब उन्होंने बनाया था तो अपने लिमिटेड पर्पस के यूज़ के लिए बनाया था, ओन पर्पस से बनाया था नेटफ्लिक्स ने, तो स्पिनेकर पर डिपेंडेंसी है और किसी चीज़ को सपोर्ट नहीं करता है। लिमिटेड फेलियर मोड और रिकवरी मैकेनिज्म, राइट। तो लिमिटेड टेस्ट केसेस जो भी थे उन्होंने उनको अपना पर्पस जो सॉल्व करते थे उससे कर सकते थे, लेकिन अगर आपको जैसे आपके बहुत सारे मल्टीपल यूज केसेस हैं, multiple component failure, recovery mechanism, auto recovery, auto fail over, auto, there multiple multiple things which you can do, right. तो इस तरह की सारे जो है आपको कवरेज अगर इंक्रीज करना है तो मार्केट में अगर बहुत सारे आज के डेट में कंपनियां हैं जो on top of this concept बहुत सारे सॉल्यूशंस प्रोवाइड करते हैं, वो हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस भी करेंगे वैसे। और कोई यूज़र इंटरफेस नहीं है तो कमांड लाइन से ही एग्जीक्यूट होता है, तो basically typical hands on DevOps engineers के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन अगर आप चाहें कि एक जनरल पर्सन अगर यूज़र इंटरफेस से Chaos Monkey को यूज़ करना चाहे तो अभी तक उस लेवल का नहीं है, मतलब Chaos Monkey में आप उसके ऊपर एक इंटरफेस लेयर बना सकते हैं। तो आइए आगे चलते हैं, देखते हैं कि Chaos Monkey क्या क्या Examples हैं।
तो आप देखिए, जैसे हम बोल रहे थे Chaos Monkey लेटेंसी भी इंजेक्ट कर सकता है, सो इसके इन्होंने फिर नाम दिए Simian Army, लेटेंसी मंकी है, कन्फॉर्मिटी एंड सिक्योरिटी मंकी है, जेनिटर मंकी है, केओस गोरिल्ला है। तो लेटेंसी मंकी क्या करता है, बेसिकली आपके एक आर्टिफिशियल डिले इंजेक्ट करता है, एक लेटेंसी इंजेक्ट करता है जो कि आपको एक रियल टाइम सिनेरियो क्रिएट करता है कि अगर आपके सिस्टम में रियल टाइम में अगर लेटेंसी हाई है तो आपका सिस्टम कैसे रिएक्ट करेगा। सेम थिंग कंफर्मिटी और सिक्योरिटी के लिए अगर आपकी सिस्टम में या सर्वर्स में वल्नरेबिलिटी है या uh, उन सर्वर पे कॉन्फ़िगरेशंस आपके जो है वो सिक्योरिटी के हिसाब से ऑप्टिमम नहीं है, तो उस तरह के सिस्टम्स को शट डाउन भी कर सकता है, किल भी कर सकता है, उनको आइडेंटिफाई करता है। जेनिटर मंकी भी वही है, क्लीन अप करता है अनयूज्ड रिसोर्सेज को। कियोस गोरिल्ला थोड़ा खतरनाक है, ये आपका पूरा जोन का आउटेज को सिमुलेट करता है, इसके लिए थोड़ा केयरफुल है जब भी आप इम्प्लीमेंट करें। तो ये आज मैंने बहुत शॉर्ट में कवर किया, Chaos Engineering पे हम पूरा एक डिटेल में भी सेशन बना सकते हैं Chaos Engineering कैसे करते हैं, क्योंकि अगर इम्प्लीमेंटेशन पे आप जाएंगे तो हम वैसे study material के आपको लिंक दे देंगे कि Chaos Monkey को कैसे डाउनलोड करते हैं, गिट पर इसका पूरा कोड भी पड़ा हुआ है, कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं और क्या क्या इसके study material हैं और किस किस लेवल के आप टेस्ट केसेस इसमें डिफाइन कर सकते हैं। एप्लीकेशन हो गया, इंफ्रा है और डेटाबेसेस है, आप हर लेवल पे, हर कंपोनेंट लेवल पे जाके आप इसमें जो है अपने टेक्स्ट टेस्ट केसेस के, इनको एक्सपेरिमेंट्स बोलते हैं Chaos Engineering के कॉन्सेप्ट में, वो आप डिफाइन कर सकते हैं हाइपोथेसिस के बेसिस पे और अपना पूरा डैशबोर्ड भी क्रिएट कर सकते हैं, कितना सक्सेस कितना फेलियर। और आप अपनी जो है, आप अगर इस Chaos Engineering टीम में है तो बिल्ड टीम को आप फीडबैक भी पास करने का एक मैकेनिज्म बना सकते हैं कि these are the test cases which are failing, तो सिस्टम में रेजिलेंसी और इंक्रीज करना है। तो आइए आगे चलते हैं, देखते हैं क्या क्या study material अवेलेबल हैं। study material तो वैसे बहुत हैं इंटरनेट पर, लेकिन अगर आप देखेंगे टॉप फाइव में अगर हम कुछ रिकमेंड करना है तो फर्स्ट तो ओरेली की बुक है, काफ़ी अच्छी बुक है। आप अगर ओरेली के आपके पास अकाउंट है तो आप सॉफ्ट कॉपी भी पढ़ सकते हैं, अदरवाइज खरीद के भी इसको पढ़ सकते हैं अमेजन वगैरह से किसी से। नेटफ्लिक्स के अपना गिटहब पे ये Chaos Monkey का पूरा कोड है। ये सेकंड और थर्ड लिंक जो है उससे Simian Army का पूरा जो ग्रुप ऑफ टूल्स है उसके बारे में गिटहब पर पूरा सब कुछ अच्छे से आपको डिटेल मिलेगा, implementation code, how to implement, वो सब मिलेगा। विकीपीडिया का एक लिंक दिया है Chaos Engineering का एक जनरल कॉन्सेप्ट आप लोगों के लिए कि क्या क्या हाई लेवल आपको एक आइडिया लग जाएगा, रेफरेंसेस लिंक मिल जाएंगे। और जो लास्ट वाला लिंक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसमें काफ़ी कंसोलिडेटेड मटेरियल है Chaos Engineering के सारे मटेरियल्स का, तो ये आप पढ़ सकते हैं अच्छे से। तो आइए आगे चलते हैं, देखते हैं कि क्या सर्टिफिकेशन ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो लोग इंटरेस्टेड हैं उनके लिए।
तो Chaos Engineering के सर्टिफिकेशन बहुत ज़्यादा तो नहीं है वैसे, जैसे gremlin है, gremlin देखें, gremlin काफ़ी फेमस है Chaos Engineering की प्रैक्टिसेस के लिए, इम्प्लीमेंटेशन के लिए। harness भी ऑलमोस्ट सिमिलर ही है Chaos Engineering के Certifications के लिए, इम्प्लीमेंटेशन के लिए। तो ये आपको पूरा एक, एक अच्छा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं जो कि Chaos Monkey में डायरेक्ट ऑफरिंग में नहीं आता। तो उसके ऊपर लेयर्स हैं, आप multiple layers, multiple use cases आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे से इन लोगों ने इम्प्लीमेंट किया हुआ है। तो पेड सर्विसेज हैं इनकी, वो ऑर्गेनाइजेशंस वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो gremlin का है Chaos Engineering प्रैक्टिशनर सर्टिफाइड, ऐसे ही harness का है Chaos Engineering प्रैक्टिशनर सर्टिफिकेशन। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं अपना स्किल सेट टेस्ट करने के लिए Chaos Engineering में, वो लोग सर्टिफिकेशन की तैयारी कर सकते हैं। और ऑब्वियसली आज की डेट में बहुत डिमांड में है Chaos Engineering, बहुत ही हॉट टॉपिक है, बहुत हॉट हॉट स्किल है। तो हम तो ये कहेंगे कि आप अच्छे से पढ़िए। और ये जो लिंक्स हैं ऑब्वियसली क्लिकेबल नहीं है वीडियो में, तो इन सब का लिंक का जो भी टॉपिक है वो सब वो सब नीचे डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। आपके लिए all the best, wish you good luck. Chaos engineering अच्छे से पढ़िए, काफ़ी हॉट टॉपिक है, करियर वाइज भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। All the best.